Hey guys, welcome back to my YouTube channel Advancetech. तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ कि आप देख सकते हैं कि जो मेरी गाड़ी है, गाड़ी का जो steering है scorpio 2008 मॉडल का बहुत ही ज़्यादा टाइट हो गया। आप देख सकते हैं मैं कितना ज़्यादा जोर लगा रहा हूँ अपनी बाजू से। steering बहुत ही ज़्यादा टाइट हो गया गाड़ी का, आप देख सकते हैं। तो आज मैं इसको चेक करवाने वाला हूँ कि क्या दिक्कत है, steering क्यों टाइट हो गया गाड़ी का। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे।
mechanic के पास मैं आ चुका हूं और mechanic ने चेक कर लिया गाड़ी को, उसको steering शाफ्ट में दिक्कत लग रही है। तो mechanic खोल रहा है steering शाफ्ट को, एक ऊपर की साइड से खोल रहा है और एक नीचे की साइड से। तो वीडियो बनाने में काफ़ी दिक्कत आ रही है। खुलने के बाद मैं आपको steering शाफ्ट दिखाता हूँ। steering की इंटरमीडियल शाफ्ट को खोल के बाहर निकाल लिया गया है। तो आप देख सकते हैं इसके जॉइंट की जो मूवमेंट है अप एंड डाउन हो रही है, but right and left side को नहीं हो रही है। इसके जॉइंट की जो मूवमेंट है चारों डायरेक्शन में होनी चाहिए। तो इसी की वजह के कारण जो steering है हार्ड हो गया, क्योंकि इसका जो जॉइंट है वो ख़राब हो चुका है। गाड़ी के लिए न्यू steering की इंटरमीडियल शाफ्ट जो मैंने ख़रीद ली है और मैं आपके सामने अनबॉक्स कर रहा हूँ। और वीडियो के एंड तक बने रहे। मैं आपको वीडियो के एंड में टोटल जो इंटरमीडियल शाफ्ट का जो रेट है और mechanic की जो लेबर है और टोटल जो कॉस्ट है इसको रिपेयर करवाने का, वो आपको ज़रूर बताऊंगा। न्यू इंटरमीडियल steering शाफ्ट की आप मूवमेंट देख सकते हैं कि इसका जो जॉइंट है, जॉइंट में इसकी जो मूवमेंट है right and left, up and down चारों डायरेक्शन में हो रही है। और जो पुरानी steering शाफ्ट है आप देख सकते हैं कि इसकी मूवमेंट अप एंड डाउन हो रही है, but right and left side में बिल्कुल नहीं हो रही है। इसको कितना भी हार्डली प्रेस करो बट मूवमेंट नहीं हो रही है। गाड़ी का steering मैंने करवा लिया है ठीक, तो आप देख सकते हैं कि अब मैं एक हाथ से बड़ी आसानी के साथ इसको घुमा पा रहा हूँ। और इसकी जो steering की इंटरमीडियल शाफ्ट थी उसका जो जॉइंट था बिल्कुल ख़राब हो चुका था, लॉक हो चुका था, जिसकी वजह से steering हार्ड था। तो गाड़ी की जो रिपेयर करवाने का मुझे खर्चा पड़ा है छब्बीस सौ रुपये की इसकी जो steering की इंटरमीडियल शाफ्ट है और पाँच सौ रुपये mechanic की लेबर है, और टोटल जो कॉस्ट है इकतीस सौ रुपये है इसको रिपेयर करवाने का। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.